दोस्तों, आप सभी को मेरा हार्दिक नमस्कार। एक बहुत बड़ी खबर सुनाने वाले हैं कि ये वीडियो मैंने खास कर से आप ही के लिए Hindi में बनाया है और उसकी वजह ये कि बहुत सारे लोगों ने मेरा एक वीडियो देखा false positive results for COVID 19 testing और मुझसे पूछा कि भाई आप ज़रा Hindi में भी बताइए इसको। तो मैंने सोचा कि Hindi में इस वीडियो को बनाते हैं और आपसे शेयर करते हैं ये सारी इन्फॉर्मेशन। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरा नाम है नवीन अग्रवाल और मैं इस तरह के वीडियो इसी वजह से बनाता हूं कि आप सभी को जानकारी मिले, covid-19 के बारे में जानकारी मिले, वैक्सीन के बारे में जानकारी मिले, डायग्नोस्टिक टेस्टिंग के बारे में जानकारी मिले। उस वजह से आपको समझ में आए कि इसका मतलब क्या है और जो टेस्ट का रिजल्ट आपके पास आ रहा है उसका मतलब क्या है। क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये सवाल पूछा कि भाई हमने ये टेस्ट किया घर पे, उसका रिजल्ट तो पॉजिटिव आया और मुझे तो कोई सिम्टम नहीं था, लेकिन फिर मैंने RT-PCR test किया और उसका रिजल्ट नेगेटिव आया, तो कौन सा टेस्ट सही है, क्या माने, क्या मुझे कोविड है कि नहीं? तो ये बहुत ही ज़्यादा परेशानी वाली बात है। तो मैंने सोचा कि मैं इसको Hindi में वीडियो बना के आपको इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूं जिससे आपको अच्छी समझ में आ जाए। और अगर कोई और सवाल हो आपके दिमाग में तो मुझसे पूछें, कमेंट डाल दें इस वीडियो में और मुझसे पूछें कि ये बात क्या है और मैं बिल्कुल से आपको जवाब दूंगा, जैसा भी मुझे समझ में आता है वैसा मैं आपको जवाब दूंगा। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा रैपिड antigen test के बारे में कि उसकी accuracy को आप कैसे समझें और अगर ऐसा result आया है जो आपको लगे कि गलत result है तो उसका मतलब क्या है, उसको कैसे समझें और कैसे अवॉइड करें उसको कि उसका result गलत ना आए, कैसे सही तरह से टेस्ट करें, ये भी मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में। तो अगर ये अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, जिससे कि इस तरह के वीडियो आपको आगे भी मिलें। और अगर Hindi में मुझे वीडियो बनाने का आपको रिक्वेस्ट करना ही है तो ज़रूर से बोलिए, कोई भी सवाल हो उसके बारे में मैं Hindi में भी आपको वीडियो बनाऊंगा। और अगर Hindi में आपको ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है तो इंग्लिश का सबटाइटल भी दे दूंगा वीडियो में। ठीक है, चलो देखते हैं इस बारे में कि रैपिड antigen test क्या है और उसमें गलत result कैसे आ सकते हैं, और अगर गलत result आए, आपको लगे result गलत है, तो उसके बारे में आपको क्या करना चाहिए, ये बातें हम इस वीडियो में समझाएंगे।
दोस्तों, तो इस तरह के रैपिड antigen test आ रहे हैं, खूब आपने देखे होंगे। एक ऐसे स्ट्रिप होती है, आप उसमें अपना सैंपल लीजिए, डाल दीजिए, लिक्विड डाल दीजिए, और अगर कंट्रोल लाइन और टेस्ट लाइन दोनों डार्क आ जाएं तो वो पॉजिटिव होता है। लेकिन अगर खाली कंट्रोल लाइन आया तो वो नेगेटिव होगा, और अगर दोनों आए तो पॉजिटिव होगा। ना इस बारे में आपको ये बात समझने की ज़रूरत है कि जो सैंपल की लाइन है वो एकदम हल्की भी हो सकती है, फेंट भी हो सकती है, तब भी वो result positive माना जाएगा। लेकिन पॉजिटिव होने के लिए कंट्रोल लाइन और सैंपल लाइन दोनों ही दिखनी चाहिए, उसका कलर चेंज होना चाहिए। अब इस पिक्चर में मैंने आपको दिखाया कि कलर उसका पिंक बदला है। ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा टेस्ट कर रहे हैं। दूसरे टेस्ट में कोई और कलर चेंज होगा, लेकिन कलर चेंज होगा ज़रूर से, तभी ये माना जाएगा कि वो टेस्ट आपने ठीक से किया है। अच्छा ठीक है, तो आपकी टेस्ट की accuracy कैसे समझें? क्या मालूम है कि test accuracy का मतलब क्या है? तो इसको दो चीज़ें समझने की ज़रूरत है। जब टेस्ट को ये लोग बनाते हैं, डेवलप करते हैं, तो उसका क्लिनिकल वैलिडेशन होता है। क्लिनिकल वैलिडेशन में वो टेस्टिंग करते हैं अपनी लेबोरेटरी में और देखते हैं उसका result क्या है। तो वो देखते हैं कि कुछ सैंपल ऐसे लेंगे जो कंफर्म्ड covid-19, यानी कि 100% गारंटी है RT-PCR से करीब करीब कि वो जो सैंपल है वो कंफर्म्ड पॉजिटिव केस का सैंपल है, और दूसरा सैंपल लेंगे कंफर्म्ड नेगेटिव केस का, और फिर देखेंगे कि टेस्ट का result क्या है। तो या तो टेस्ट का result positive आ सकता है या टेस्ट का result नेगेटिव आ सकता है। अब मान लीजिए हम एक जस्ट एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, आपने टेस्ट किए और पता लगा कि 85 पॉजिटिव आए जब वो पॉजिटिव आने चाहिए थे और 15 नेगेटिव आए, उसको बोलते हैं फॉल्स नेगेटिव, माने गलत नेगेटिव। तो इस तरह को मान लीजिए इसकी पॉजिटिव accuracy, यहां पर पॉजिटिव accuracy हो गई इसकी 85%, 85 सही में पॉजिटिव है, 15 गलत में नेगेटिव है। और दूसरे तरीके से अगर देखेंगे तो मान लीजिए 95 सही में नेगेटिव आए और 5 False Positive आए, तो उसकी नेगेटिव accuracy हो जाएगी 95%। तो दो चीजें समझने की जरूरत है, पॉजिटिव accuracy जिसको डायग्नोस्टिक सेंसिटिविटी बोलते हैं और नेगेटिव accuracy जिसको डायग्नोस्टिक स्पेसिफिसिटी बोलते हैं। तो इसका मतलब क्या है, इससे फर्क क्या पड़ता है कि आपको पॉजिटिव आएगा कि नेगेटिव आएगा और वो सही में पॉजिटिव है कि नहीं, ये accuracy से समझना पड़ता है। तो इसका मान मतलब क्या है कि आपने मगर एक टेस्ट किया अपने लिए, तो इंडिविजुअल आदमी के लिए उस टेस्ट का result का मतलब क्या है, इस बारे में मैं समझाऊंगा इस स्लाइड।
मान लीजिए कि आपके इलाके में कोविड का जो रेट है वो पाँच परसेंट का रेट है, माने सौ लोगों में से पाँच लोगों को कोविड हो सकता है, ये पाँच परसेंट का रेट है। उसके हिसाब से हम कैलकुलेशन कर सकते हैं, जो हमने आपको पॉजिटिव accuracy बताई और नेगेटिव accuracy बताई, पाँच परसेंट के रेट पे हम कैलकुलेशन कर सकते हैं कि इंडिविजुअल आदमी के लिए जो test result आएगा उसका मतलब क्या है। देखिए, हमने पिछली स्लाइड में बताया था कि वो 85 ट्रू पॉजिटिव थे, 15 फॉल्स नेगेटिव थे, तो 85 परसेंट पॉजिटिव accuracy हुई, 5 False Positive और 95 ट्रू नेगेटिव, तो 95 percent true negative negative accuracy हुई। लेकिन इस बात का मतलब ये नहीं है कि आपका अगर पॉजिटिव result आया तो वो 85 परसेंट एक्यूरेट है, या आपका नेगेटिव result आया तो वो 95 परसेंट एक्यूरेट है, ये बात नहीं है। वो कैलकुलेशन करके हम आपको दिखाएंगे कि अगर आपका पॉजिटिव result आया तो खाली 47 परसेंट चांस है इस test में कि आप सही में पॉजिटिव हो, यानी 50 परसेंट चांस है कि आप सही में पॉजिटिव नहीं हो, तो वो गलत पॉजिटिव result आएगा। ये इस तरह की बात है। लेकिन अगर नेगेटिव result आया तो उसकी accuracy बहुत ज़्यादा अच्छी है, 99 परसेंट। और अगर पॉजिटिव result आया तो उसकी रेंज है 28 परसेंट से 68 परसेंट भी कहीं भी रेंज आ सकती है। उसकी वजह यह है कि जो test की accuracy के इन्होंने डेटा दिखाया है वो डेटा खाली 85, 15, खाली 100 सैंपल के ऊपर डेटा है, या 95, 5, 100 सैंपल के ऊपर डेटा है, और उसकी स्पेसिफिसिटी जो नेगेटिव accuracy है वो खाली 95 परसेंट है। तो ये चांस हो सकता है कि आपका जो पॉजिटिव result आया वो सही पॉजिटिव result नहीं है, वो गलत पॉजिटिव result भी हो सकता है। इसी वजह से test की accuracy का फर्क बहुत ज़्यादा है। अब देखिए, आप ये कर सकते हैं कि test ऐसा सेलेक्ट कीजिए जिसमें हाई स्पेसिफिसिटी माने उसकी नेगेटिव accuracy बहुत ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। मान लीजिए आपका test ए है जो हमने अभी एग्जाम्पल देखा है 85 परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट, और test बी है जिसमें खाली ये 99 परसेंट नेगेटिव एक्यूरेट है 95 परसेंट की जगह, तो उसकी नेगेटिव accuracy और स्पेसिफिसिटी ज़्यादा ऊंची है, बाकी सब ठीक है। तो अब देखिए इसकी कैलकुलेशन करके मैं आपको बताता हूं। जो पहले दिखाया था वो 47 परसेंट पॉजिटिव accuracy, 99 परसेंट ये इंडिविजुअल आदमी के लिए, ठीक है, 28 टू 68। लेकिन अगर test बी करेंगे, आप बी test करेंगे तो पॉजिटिव आए तो 82 परसेंट कॉन्फिडेंस है, 82 परसेंट चांस है कि वो सही में पॉजिटिव। काफी इंप्रूवमेंट हुआ, देखा ना आपने, यानी false positive की जो रेट है वो कम हो जाएगा और नेगेटिव का रेट वैसा ही रहेगा। अगर नेगेटिव result आया तो सही में नेगेटिव है, बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस हो सकता है आपको कि वो सही में नेगेटिव है। और पॉजिटिव की रेंज 39 टू 97, काफी इंप्रूवमेंट हुआ है। तो इस वजह से पहली चीज तो ये होनी चाहिए कि आप test का पेपर वर्क देखो, पेपर वर्क में देखो कि वो specificity, diagnostic specificity, negative accuracy कितनी है उसकी, जितनी ज्यादा हो उतना अच्छा है, 95, 99 जितनी ज्यादा हो उतना अच्छा है।
दूसरी चीज़ आप ये कर सकते हैं कि सारे जो डायरेक्शन दे रखे हैं आपको, ध्यान से पढ़िए। बिल्कुल कोई भी स्टेप आप ना छोड़िए, ध्यान से पढ़िए, सारा जो डायरेक्शन है वो ध्यान से देखिए। पहला काम तो ये है कि जो आप टेस्ट लेके आए घर में तो उसको ढंग से स्टोर करिए। उसमें डायरेक्शन लिखा हुआ है कितना टेम्परेचर होना चाहिए, फ्रीजिंग नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा ओवर हीटिंग नहीं होनी चाहिए, और जब तक टेस्ट यूज़ ना करें तब तक उसकी स्टोरेज बहुत अच्छी तरह से होनी चाहिए। टेस्ट करने से पहले अपने हाथ धो लें और जो टेबल पे टेस्ट कर रहे हैं उसका सरफेस जो है वो ढंग से साफ कर लें, बहुत ज़रूरी है। जो स्वाब है उसको अपने हाथ से न छुएं क्योंकि उससे कंटेमिनेशन हो सकता है। सैंपल ढंग से लीजिए। अगर उन्होंने बोला है कि आप नाक में डाल के चार पांच बार घुमाइए तो वैसा ही होना चाहिए। अगर आपने ढंग से नहीं किया तो ढंग से सैंपल नहीं आएगा और उसका गलत रिजल्ट आ सकता है। एक लिक्विड देते हैं जो आपको लिक्विड डालना पड़ता है उसके अंदर, तो पाँच छः ड्रॉप डालनी पड़ती हैं, तो एकदम राइट अमाउंट राइट अमाउंट होना चाहिए, वही डालिए। और बोलते हैं कि पंद्रह मिनट तक वेट करो, तो पूरा जो रिजल्ट है वो ढंग से देखिए, पूरा रिजल्ट वेट करके ढंग से देखिए। तो सारे डायरेक्शन अगर आप ढंग से करेंगे तो गलत रिजल्ट आने का चांस कम हो जाएगा। अगर मान लीजिए गलत रिजल्ट आ भी गया तो डरने की बात नहीं है, परेशान होने की बात नहीं है। अगर आपको सिम्टम्स हैं और पॉजिटिव आया तो कंफर्म कर लीजिए आरटीपीसीआर से, और जब तक कंफर्मेशन ना हो तब तक आप आइसोलेशन में होना चाहिए, सबसे अलग हो जाइए। अगर सिम्टम्स हैं और नेगेटिव आया फिर भी जरूर से कंफर्म कर लीजिए। हालांकि नेगेटिव accuracy इन सारे टेस्ट टेस्ट की बहुत अच्छी है, लेकिन फिर भी कंफर्म करना बहुत जरूरी है। अगर सिम्टम्स नहीं हैं और टेस्ट नेगेटिव आया लेकिन आपको एक्सपोजर हुआ है, कहीं गए जहां पे लोगों को कोविड हुआ है, तो उसको टेस्ट को फिर से दोबारा रिपीट कर लीजिए दो तीन दिन के बाद। अगर फिर से नेगेटिव आ जाए तो उसमें आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा होना चाहिए कि सही में नेगेटिव है। और अगर आपको कंफर्मेशन हो गया कि आप पॉजिटिव हैं तो जरूर से आइसोलेट हो जाइए, जिससे कि आपकी फैमिली या आपके दोस्तों को किसी को इन्फेक्शन ना हो। और ज़रूर से अपने डॉक्टर से बात करिए कि आगे क्या करें। सारे सिम्टम्स का आप ध्यान रखिए, अगर जब भी सिम्टम्स बढ़ गए तो डॉक्टर से ज़रूर बात कीजिए। तो मैंने जैसे आपको दिखाया इस वीडियो में कि ये जो एंटीजन टेस्ट हैं, रैपिड एंटीजन टेस्ट हैं, इनकी accuracy कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, आरटीपीसीआर से तो बहुत ही कम है। तो उस accuracy कम होने की वजह से False Positive आना कोई ताज्जुब की बात नहीं है, आ सकते हैं। और अगर False Positive आ गए, मान लीजिए आपको सिम्टम नहीं है और फिर पॉजिटिव दिखा दिया, तो परेशान होने की बात नहीं है, ज़रूर से आरटीपीसीआर कंफर्मेशन कर लीजिए। अगर नेगेटिव result आया है तो उसका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा अच्छा है जनरली, लेकिन फिर भी अगर आपको एक्सपोजर हुआ है तो आरटीपीसीआर का कंफर्मेशन करना बहुत ज़रूरी है।
सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि आप अपना ध्यान रखिए। अगर पॉजिटिव कंफर्मेशन हुआ है तो आइसोलेशन करना बहुत ज़रूरी है और डॉक्टर से बात करना बहुत ज़रूरी है। और अगर नेगेटिव result भी आया है और आपने वैक्सीन नहीं लगवाई है तो फिर भी आपको अपना ध्यान बहुत ज़रूरी रखना चाहिए। बाहर जाएं तो मास्क लगा लीजिए, ज़रूर से हाथ साफ करिए, लोगों से दूर रहें तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर दूर ना हो पाएँ तो मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है। तो आजकल के माहौल में आपको इस तरह के प्रिकॉशन लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बताइए, ये वीडियो में जो मैं आपने इन्फॉर्मेशन मैंने आपको शेयर की वो आपको अच्छी लगी कि नहीं, समझ में आई बात कि नहीं? अगर कोई और सवाल हो तो मुझे ज़रूर से कमेंट में डाल दीजिए और मैं आपको उसका जवाब ज़रूर से दूंगा। और अगर किसी और टॉपिक में Hindi में वीडियो बनवाने की आपको सिफारिश है तो आप ज़रूर से बताइए, मैं फिर से Hindi में बनाऊंगा और वीडियो में इंग्लिश का सबटाइटल भी डाल दूंगा। जिनको Hindi में ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है तो उनको इंग्लिश का सबटाइटल भी मिल जाएगा। अच्छा ठीक है, नमस्कार सभी को, आप अपना ध्यान रखें और मेरी तो यही इच्छा है, प्रार्थना है कि आप सभी इस माहौल में सेफ रहें और किसी को कोविड ना हो।